रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। नाली के विवाद को लेकर दो पक्षों में चले लाठी और डंडे। देर रात हुए विवाद में पाँच लोग हुए घायल। घायलों को इलाज के लिए दीवानगंज स्वास्थ्य केंद्र भेजा गया। घायलों को प्राथमिक उपचार के बाद भोपाल और विदिशा किया गया रेफर। सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची दीवानगंज पुलिस। पुलिस ने दोनों पक्षों के लोगों पर मारपीट का मामला दर्ज किया। सलामतपुर थाना क्षेत्र के दीवानगंज पुलिस चौकी का ग्राम अंबाड़ी का है पूरा मामला। कई दिनों से चल रहा था नाली को लेकर विवाद दोनों के बीच में, और विवाद इतना बड़ा कि नाली के विवाद में लेकर दो पक्षों में खुलकर चले लाठी डंडे, पाँच लोग घायल हुए। रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। आंधी तूफान में सोलर पैनल गिर जाने से किसान की फसल सूखी। ऊर्जा विकास निगम छतरपुर को सूचना देने के बाद आज तक किसान को नहीं मिला न्याय। छतरपुर जिले के विकास खंड राजनगर क्षेत्र में राजगढ़ पंचायत के अंतर्गत टपरिया गाँव में कृपाल के पाल के यहाँ 12 सितंबर 17 को सोलर पैनल ऊर्जा विकास निगम छतरपुर के माध्यम से लगाया गया था, जिसकी शासन के द्वारा स्वीकृति की गई थी, मगर 14 से 21 मई को पैनल आंधी तूफान की वजह से गिर जाने से किसान की उड़द की मूंग की फसल सूखकर नष्ट हो गई थी, जिसकी सूचना कृपाल पाल ने 15 मई को दी थी। पर छतरपुर निगम ने सीएम हेल्पलाइन को अवगत कराया, पर आज दिनांक तक शासन के आला अधिकारियों के द्वारा किसान कोई फरियाद नहीं सुनी गई। किसान कृपाल पाल आज भी अपनी फरियाद सुनाने के लिए जगह-जगह न्याय के लिए जगह-जगह चक्कर लगा रहा है। छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट। करारिया थाना क्षेत्र के रहवासियों ने कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन। 28 मई को हुई थी छेड़छाड़ की घटना। करारिया थाना क्षेत्र में 28 मई को एक महिला के साथ गोलू शर्मा नामक व्यक्ति के द्वारा छेड़छाड़ की घटना की गई थी। इस घटना को लेकर कलारिया थाना में शिकायत करने का प्रयास किया गया था, लेकिन शिकायत दर्ज न होने पर पीड़ित परिवार जिला मुख्यालय आकर एसपी से शिकायत की गई। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट।